मैं कठियार से हूँ, इसलाम मेरे जहन में काफी दिनों से है और मैं पिस टीवी कभी कभी देखा करता था और आप से काफी इन पिस हूँ तो एक सवाल मेरे दिमाग में ये आ रहा है कि क्या इसलाम कबूल करने पर साका हडी को क्या मांसा हडी होना जरूरी है ये आम लोगों की जहन में है भाई साब का अच्छा सवाल है कि इसलाम कबूल करने पर क्या शाका हारी को मांसा हारी वेजिटेरिन को नौन वेजिटेरिन होना फर्द है नहीं भाई साब, इसलाम में गोश्ट खाना फर्द नहीं है इसलाम में एक इनसान अच्छा मुसल्मान रह सकता है सव फीसद शाकारी बनने के बाद भी इसलाम में फर्ज नहीं है तो मैं ताहे दिल से इसलाम को कबूल करना चाहता हूं माशालला और खुदा की पनाहों में जीना चाहता हूं माशालला आप मानते हैं कि खुदा एक है जी हाँ आप मानते हैं कि भुद्परस्टी गलत है गलत है मुर्ती पुजा गलत है एकदम गलत है आप मानते हैं कि मुहम्मद अल्लाव सल्लाम आखरी पेगंबर है जी हाँ माशालमा浜, आपको कोई भी जबर्दस्टी कर रहे इस्लाम कबूर करने के लिए? जी, नहीं कोई जबर्दस्टी नहीं और पूरा की अंदर, माशाललह, निस लोग, निस लोग ने, माशाललह, इस्लाम कबूल किया थो पूली स जाके पूछी ते डॉक्टर साब ने कितने डॉलस दे आपको तो इसलिए मैं सब लोग के सामने पुलीस के सामने ही पूछ रहा हूं तो हक के बात के लिए डर क्या तो आप अपने दिल से करना चाहते हैं और गोश खाना इसलाम में फर्ज नहीं है फराइस बहुत कम है इसला जो मेन फर्ज और हराम लिखा उसके अंदर कूल मिला कि और वहीं यह लması कि लेकिन मेन ये है तो इसके अंदर कहीं भी नहीं लिखाए के गोश खाना फर्ज लोग को यह गलत फहिमी है कि मुसलमान को गोश खाना ही चाहिए हा इदाज़त है इदाज़त वेद में बीए आप उसे दोराइए बंदे है बंदे हैं माशाला आप मुस्लिम हो चुके और आप जिन्दगी बर अगर शाकारी भी रहेंगे तो कोई हर्ज नहीं है और अलहम्दलिल्ला आप कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़िए और मौगने से दर्कास करूँगा कि जितने भी गेर मुसल्मान जो इसलाम कि आपको और हिदाद दे और इस दुन्या और आखरत में सबसे बहती हैं जिन्दगी